तो दोस्तों हम बस में से उतर गए और यहां का एक मंदीर है कोटेश्वर मंदीर की तरफ जा रहे हैं और मेरे पिछे मेरे दोस्त लोग तो अभी हमको थोड़ा बहुत पाड़ पी चड़ना है तो पहां पे मिलते हैं अब देख रहे हैं वह कोटेश्वर का मंदीर है बहुत ही अच्छा मंदीर है और हम वहां का दर्शन करते हैं और जो रिस्ट्रिक्शन नहीं हुआ तो आपका अंदर का व्यू भी बताते हैं हैज प्टेश्शन नहीं है बहुत है याज शोड़ पर जाद के रहे हैं और नहीं है नहीं है बहुत हैं झाल झाल अलना है कि अ आगी कि चाहसमघ्ट है तो तन दोदे करते हैं चळ्ड़ने में थोड़ी दिक्कत हो रही थी पर को में में बहुत बहुत बढ़े मेरे साथ मेरा दोस्त्ते सब लोगा रहा और बहुत मचा आ रहा है और रहा और हम बापिस होटल तक जने वाले और कहना खने वाले हैं बाद में हम रिटन सुरिंद्र नगर के लिए निकलेंगे और रास्ते में जो दार्मिक स्थाल लाएंगे उसको भी आपको दिखाएंगे और उनको भी वीडियो बनाएंगे तो चलिए आगे मिलता है जो पसके लिए दो प्राइब शेस्टट के लिए आपको जो ऑछाएंगे और आपकोचे एंगे तो रदारेंगे यद्राइएंगे झाल झाल सब्सक्राइब टेश्राइब टेश्राइब आप गारिवरीदी जोसमार आत्या तो टेश्राइब टेश्राइब टेश। कर लिया कुमलिया फिर लिया मताजी के दर्शन भी कर लिया गबर के दर्शन भी कर लिये और दो पेर को खना वना खाके गुमलिया और फिर सब लोग बहुत थक गए है अब तो बस वापिस जाने का इंतजार कर रहे है और फिर फोग्रम में इसा है कि वापिस उंजा जाना है और उम्यामाता जी के भी दर्शन करने है तो अब यहां से निकलेंगे और वहां पर चलेंगे तो वीडियो में बने रहेगा हम आपको वहां का भी नजारा दिखाएंगे और दर्शन भी कराएंगे